जो लव जिहाद के जितने भी केसेस हैं उसको लेकर आ, मतलब आ, आपको दुख नहीं होता है?
देखिए निहारिका जी, इंटॉलरेंस की लिंचिंग नहीं होनी चाहिए।
सर आपकी पार्टी में नरेंद्र मोदी ही है एक फेस, क्या ये वन मैन पार्टी बन के रह जाएगी?
कि लिहाज आंख का रिश्तों का डर नहीं होता जब एक शख्स के हाथों में घर नहीं होता।
जहां पर कांग्रेस जीतती है, खबर यह है कि बीजेपी उनको जीतने की मिठाई खाने तक का मौका नहीं देती और ऑपरेशन लोटस की आहट हो जाती है।
हमसे जो है अपना घर संभल नहीं रहा है और मोहल्ले में शोर मचाएंगे कि बचाओ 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 हमें लूट लिया। नहीं नहीं,
हम सर काले धन को नहीं ला पाए, हम भगोड़ों को रोक नहीं पाए, हम उन्हें एक्स्ट्राडाइट नहीं कर पाए।
टेरर फंडिंग रुकनी चाहिए। तो इन कम्युनल हिस्ट्री शीटर और सेकुलर मिस्ट्री शीटर से हमें बचना होगा।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी इस विशेष पेशकश में। मैं हूं आपके साथ निहारिका महेश्वरी। आज के स्टार शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं Mukhtar Abbas Naqvi साहब, वो शख्स जिसने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी पर राजनीति भी की, लेकिन उनकी राजनीति इतनी सॉफ्ट है, इतनी फ्रूटफुल है कि आज भी कवि और अपने शायराना अंदाज में वो भारी बात इतनी प्यार से बोल के चले जाते हैं कि जो विरोधी हैं या जो गलत कर रहे हैं नीचे देख लेते हैं शर्म के मारे। एक सेक्युलर छवि है, हर मसले पर बहुत सॉफ्टली बोलते हैं, रिस्पेक्टेड है। राज्यसभा का सफर, वित्त मंत्रालय तक का सफर, हर समिति तक का सफर, कौन से ऐसे डिपार्टमेंट है माइनॉरिटी अफेयर्स जो जिसमें इन्होंने अच्छा काम ना किया हो और नजीर ना पेश की हो। अभी इनको बुलाना इसलिए जरूरी था क्योंकि हिंदुस्तान में इलेक्शंस हैं, चाहे वो विधानसभा हो या लोकसभा चुनाव हो। ऐसे समय में जहां पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि हम मोदी के भारत से कोई बिजनेस डील नहीं करेंगे, हिना रब्बानी खार और बिलावल भुट्टो यहाँ पर आकर कुछ भी बोल देते हैं। ऐसे समय में जब लव जिहाद को लेकर डिबेट हो रही है, चाहे वो साक्षी मर्डर केस हो या आफ्ताब वाला पूरा केस हो, इस तरीके की चीजें जो हैं उसको लेकर एक डिबेट है, एक चीजों ने जन्म लिया है। और अब ये खबर है कि हर चुनाव में प्रादेशिक मसलों पर बात ना करके सीधे एंट्री होती है धार्मिकीकरण, कम्युनलाइजेशन, लव जिहाद और हिंदू मुस्लिम की, और फिर राष्ट्रवाद के नाम पर इलेक्शंस जीता जाता है और पोलराइजेशन होता है। ये तमाम चीजें इस वक्त देश में फैली हुई हैं। बीजेपी वर्सेस ऑल नहीं बल्कि मोदी वर्सेस ऑल है। तीसरे मंच, तीसरी जो मोर्चा है उसका प्रादुर्भाव हो रहा है। हर कोई मोदी के खिलाफ है और कहा जा रहा है कि इस देश में हिंदू मुस्लिम की राजनीति होती है, जो राहुल गांधी भी जाके वहां पे बोल देते हैं या पाकिस्तान में बैठे बिलावल भुट्टो या हिना रब्बानी खार भी बोल देते हैं। ऐसे में फ्रंट फुट पर Mukhtar Abbas Naqvi साहब का आना बहुत जरूरी है। Sir, welcome to our channel.
बहुत बहुत धन्यवाद निहारिका जी।
चलिए सर, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के सफर से शुरू कर लेते हैं। बहुत ज्यादा सॉफ्ट मिजाज है आप, एकदम से इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की भारी भरकम राजनीति, फिर अपने आप को एक ऐसा शख्स प्रोजेक्ट करना लव जिहाद के समय में जो एक सेक्युलर है, जिसने सीमा जी से शादी करी, शादी अच्छे से निभाई और संदेश भी दिया। तो सबसे पहले ये जो आपका पर्सनल सफर है, कैसे एक सॉफ्ट शख्स का एकदम से शायराना अंदाज में, कवि अंदाज में और एक हार्डकोर अंदाज में राजनीति में आना रहा और आपकी जो पर्सनल लाइफ है उसने बहुत लोगों को सबक भी दिया है, बहुत मौलानाओं के मुंह भी बंद किए हैं, उसके बारे में पहले बताइए।
देखिए निहारिका जी, एक बात बहुत साफ है कि वही हकदार है किनारों का जो बदल दे बहाव धारों का। तो अगर आप जो धारा चल रही है उसका बहाव आप बदल नहीं सकते तो आप किनारों के हकदार नहीं हैं। आज जो आपने एक बात शुरू में कही कि आज जो है वो पूरे देश में, न केवल पूरे देश में बल्कि पूरी दुनिया में जो है वो मोदी मोदी हो रहा है। नरेंद्र मोदी को कोई बॉस कह रहा है, कोई ये कह रहा है कि मोदी ने ये साबित कर दिया कि डेमोक्रेसी कैसे डिलीवर कर सकती है। तो मैं तो यही कह सकता हूं कि स्वतंत्रता के लिए गांधीगिरी और सुशासन के लिए मोदीगिरी आज जो है वो दुनिया के लोकतांत्रिक देशों और लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का मूल मंत्र मंत्र बना हुआ है। और तमाम तरह के संकट, तमाम तरह के कंटक, तमाम तरह की समस्याओं के बीच भी मेरा देश जो है वो आज दिन दूना रात चौगुना आगे बढ़ रहा है। आपने पड़ोस की बात करी, वहां पर जहां पर कि आतंक का अखाड़ा, आज आटे की आफत दिखाई पड़ रही है, वहां पर आज जो है वो पूरी तरह से हाहाकार मचा हुआ है। उसका मुख्य कारण आपने मालूम है क्या है? उन्होंने जो है वो आतंकवाद के एक सुरक्षित चरागाह बना दिया था उस अपने देश को, तो उसका इनको खमियाजा तो भुगतना पड़ रहा
सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो लव जिहाद के जितने भी केसेस हैं उसको लेकर आ, मतलब आ, आपको दुख नहीं होता है कि पब्लिक लिंचिंग, लव जिहाद के केसेस इतने ज्यादा बढ़ रहे हैं और ऐसी क्रिमिनल साइकोलॉजी बढ़ती चली जा रही है जो, और दूसरी तरफ माइनॉरिटी एक वोट बैंक तक सिमट कर रह गई है, जैसा कि कांग्रेस, बीजेपी सब करके। जिस राज्य में अल्पसंख्यकों का बोलबाला है वहां पर जय श्री राम और बजरंग बली आ गया।
है। देखिए निहारिका जी, इंटॉलरेंस की लिंचिंग नहीं होनी चाहिए। जो सहिष्णुता है उसकी लिंचिंग किसी भी तरह से नहीं होनी चाहिए, एक चीज। दूसरी चीज, फोर्सफुल कन्वर्जन या जबरदस्ती जो धर्मांतरण की व्यवस्था की एक चलन चला हुआ है वो कभी भी किसी भी सब समाज में स्वीकार नहीं है और न स्वीकार होना चाहिए। ए, मेरा भारत जो है वो पंथ निरपेक्ष देश कहलाता है। हम सेकुलर हैं, हम सोशलिस्ट हैं, हम डेमोक्रेटिक हैं। उसके बावजूद भी अगर आज भी हम आज़ादी के अमृत काल में भी इस चीज़ के लिए लड़ रहे हों तो ये हमारे लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए चिंता की बात।
आ, सर, नरेंद्र मोदी को लेकर इतना विरोध क्यों है? हर जगह नरेंद्र मोदी को लेकर बयानात दिए जाते हैं जो खासतौर पर जहरीले होते हैं, चुनाव में इस तरीके के बयान ज्यादा बढ़ चले जाते हैं, तो इसको लेकर आपका क्या कहना है? इंडिया में भी आम आदमी जो उन्हें एक प्रधानमंत्री के तौर पर स्वीकार, अगर आम आदमी ने उन्हें वोट देकर करा है तो तमाम पॉलिटिकल पार्टी उन्हें अपना प्रधान सेवक मानने से इनकार कर रही है। और ये जो विष है सिर्फ भारत की जमीन से विदेशी जमीन तक भी जा रहा है। क्या ऐसा एक स्वच्छ राजनीति का उदाहरण है?
देखिए, एक चीज मैं बताऊं आपको, नरेंद्र मोदी जी के कामयाबी की छत उनके कदमों के कांटों से भरी हुई है। उनके कदमों में जितने कांटे हैं उसके आधार पर उनकी कामयाबी की छत है। और उन्होंने जो है वो जिस तरह से गांव, गरीब, किसान, झुग्गी झोपड़ी के इंसान, खेत खलिहान के सरोकार को समझते हुए जो है वो लोक कल्याण का रास्ता तय किया है, वो रास्ता जो है वो सामान्य रूप से जो सियासी संस्कृति है उसको स्वीकार नहीं होता। और जहां तक सवाल है, आप जो है वो आपकी लड़ाई क्या है, आप मोदी जी को कहते हैं कि जी मोदी को हम हटाओ, अब जनता कहती है कि मोदी को डटाओ, तो मोदी हटाओ और मोदी डटाओ, तो एक तरफ मोदी को जनता कहेगी डटे रहो, ये कहते हैं कि जी हटाएंगे, हटा के रहेंगे। तो ये जो इनका एक मुझे लगता है कि नासमझी की सोच है, सियासी नासमझी इसे कहते हैं, वो जो है वो आप मुद्दों पे लड़िए, आप इश्यूज को लड़िए, आप नॉन इशू को लेकर के और मोदी बैशिंग की सनक को भारत बैशिंग की साजिश अगर बना देंगे तो निश्चित तौर से लोग जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, स्वीकार नहीं करेंगे।
लेकिन सर इसी अगर इश्यूज पर अगर वो लड़ रहे हैं तो बहुत से ऐसी जगह है जहां पर कांग्रेस ने वापसी की है। कांग्रेस मुक्त भारत निर्माण की बात करते थे नरेंद्र मोदी, हिमाचल में क्या हुआ, कर्नाटक में क्या हुआ, केंद्र की ऐसी योजनाएं थी जिन्होंने, जिन्हों, जिनको केंद्र ने अमल नहीं करा, कांग्रेस ने कहा कि हम आएंगे तुरंत अमल करेंगे, वापसी आ गई। तो इसका मतलब अब हिंदू मुस्लिम, अब इमोशंस पर चुनाव नहीं बल्कि इश्यूज पर चुनाव लड़ा जा रहा। बीजेपी कहीं ना कहीं उस पर फेल हो रही है।
नहीं, बिल्कुल नहीं फेल हो रही। देखिए, एक चीज आपको समझना होगा कि कभी-कभी राज्यों के इश्यूज अलग होते हैं। इसी दौरान नरेंद्र मोदी जी के ही नेतृत्व में हम जो है वो उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ जीते, हम जो है वो इसी बिहार में, जिस बिहार में कि अब हम हमसे अलग हो गए हैं हमारे साथी, वहां पर हम उन्हीं के नेतृत्व में जीते, हम महाराष्ट्र जीते, हम गुजरात जीते, हम गोवा जीते, तमाम एक लंबी श्रृंखला है जहां पर जीते। और कुछ राज्यों में हमने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, ये भी हम स्वीकार करते हैं। और जहां अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, अच्छे आगे प्रदर्शन अच्छे करने के संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो इसलिए अब दिक्कत यह है कि कुछ लोग हैं जो वक्त के सांचे में ढल गए और कुछ लोग हैं जो वक्त के सांचे बदल गए। तो नरेंद्र मोदी जी वक्त के सांचे को बदलने पर यकीन करते हैं और उनका जो संकल्प है उसको पूरी दुनिया स्वीकार कर रही है। पूरी दुनिया इस बात को समझ रही है कि आज भारत एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था नहीं है, बल्कि एक उभरता हुआ ताकतवर देश भी है। और भारत की धाक और मोदी जी की धमक को धूमिल करने की धूर्तापूर्ण धुन में खुद कुछ लोग धूल धूसरित हो रहे हैं, ये देख लेंगे आप।
सर, जहां जहां बोलते हैं कि डबल इंजन की सरकार का फॉर्मूला हमें वोट दे दो, वहां पर चीजें ट्रबल इंजन के तौर पर आ जाती हैं। लेकिन कांग्रेस कुछ राज्यों में जीत कर भी इतना ज्यादा डर जाती है, जो आप कह रहे थे ना कि ये हमारे साथी हमने इस राज्य में अच्छा करा अच्छा करा, या हमारे साथी थे हमसे अलग हो गए, ठीक है, सबके अपने अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस होते हैं, लेकिन जहां पर कांग्रेस जीतती है, खबर यह है कि बीजेपी उनको जीतने की मिठाई खाने तक का मौका नहीं देती और ऑपरेशन लोटस की आहट हो जाती है।
देखिए, एक चीज मैं देखता हूँ, कांग्रेस जीतती है तो खैर उनको हम बधाई तो देते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अगर सबसे ज्यादा उस किसी किसी चीज को राहत मिलती है तो ये बेचारी जो ईवीएम है, ये कुनबे की कुटाई और परिवार की पिटाई से बच जाती है। अदरवाइज तो ये फिर पूरा के पूरा कुनबा खड़ा हो जाता है कि ईवीएम ने हमको हरा दिया, ईवीएम के पर जो है वो ठीकरा फोड़ने लगता है, ईवीएम को पूरा कुनबा पूरा परिवार इकट्ठा होकर के पिटाई शुरू कर देता है। तो कम से कम उनको ये तो समझ में आता है कि डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है हमारे देश का, वो ट्रांसपेरेंट भी है, स्वतंत्र भी है, और सभी को जो है वो जनता जिसको जनादेश देती है उसको जनता को जनादेश का सम्मान करने वाला हमारा लोकतांत्रिक सिस्टम है।
नहीं सर, लेकिन ऑपरेशन लोटस पर आपने कुछ नहीं बोला, तो कुछ राज्यों में इसको फॉलो किया गया, वो भी जो वोट जनता ने वोट दिया उसको अस्वीकार ही तो करा, ऑपरेशन लोटस की आहट आई।
अच्छा, निहा, निहारिका जी, हमारी पार्टी का कोई व्यक्ति पार्टी में है, पार्टी से जीतता है, उसके बाद वो हमसे छोड़ के चला जाता है, तो हम यही कहेंगे ना कि हमसे जो है अपना घर संभल नहीं रहा है और मोहल्ले में शोर मचाएंगे कि बचाओ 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 हमें लूट लिया। तो इनकी दिक्कत ये है कि इनको घर संभलता नहीं, और जब इनका घर इनसे नहीं संभलता तो मोहल्ले में शोर मचाते हैं कि साहब आप तो बचाओ नहीं तो ये लूट लेंगे हमें। आपको याद होगा कि कर्नाटक के चुनाव में भी चुनाव के समय इन्होंने कहा था कि साहब चुनाव तो हो सकता है हम जीते या हारे, लेकिन हमें डर है कि हमारी वोटों की चोरी हो जाएगी। यानी आप अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, चुने हुए प्रतिनिधियों पर तभी उस समय से ही भरोसा नहीं कर रहे हैं जब चुनाव के रिजल्ट नहीं आए थे। तो आप अंदाज आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी सोच क्या है।
सर, आपकी पार्टी में नरेंद्र मोदी ही है एक फेस, क्या ये वन मैन पार्टी बन के रह जाएगी? नरेंद्र मोदी एक कोई भी अच्छी पॉलिटिकल पार्टी होती है या इंडिविजुअल होता है, अपनी लेगेसी आगे बढ़ाता है, क्या ये वन मैन पार्टी है? नरेंद्र मोदी एक फेस है, उनका पैरेलल ढूंढने में आप नाकामयाब रहे।
देखिए, बीजेपी जो है वो दुनिया की आज की तारीख में सबसे बड़ी पार्टी है, और बीजेपी में अगर आप देखें तो इससे पहले अटल जी आडवाणी जी का युग था, और अटल जी आडवाणी जी का युग था तब भी कहा जाता था कि साहब इस लेगेसी कौन आएगा उसके बाद, कौन जो है वो उस पूरे के पूरे सिस्टम को, नेतृत्व को संभालेगा। मोदी जी आ गए। तो इसलिए जो है वो हमारी पार्टी एक लोकतांत्रिक ढंग से आगे लगातार चलने वाली, चरैवती चरैवती के संकल्प के साथ काम करने वाली पार्टी है। और एक बात बहुत साफ है कि लिहाज आंख का रिश्तों का डर नहीं होता जब एक शख्स के हाथों में घर नहीं होता। जब एक मजबूत नेतृत्व नहीं होता तो फिर इसी तरह होता है जैसे पिछली मनमोहन सिंह जी की सरकार थी।
कि प्रधानमंत्री कोई था, सुपर प्राइम मिनिस्टर कोई था, निर्णय कहीं से होता था, प्रपोज कहीं से होता था, डिस्पोज कहीं से होता था। तो उस तरह का मजबूर प्राइम मिनिस्टर नहीं बल्कि मजबूत नेतृत्व चाहिए देश को, और ऐसा मजबूत नेतृत्व चाहिए जो तमाम तरह के संकटों और कंटकों में भी देश के लोगों की सुरक्षा, देश के लोगों की समृद्धि, देश के लोगों का सम्मान सुरक्षित रख सके।
लेकिन सर ये जो मजबूत नेतृत्व है दिल्ली में, जो आपके क्षेत्रीय क्षत्रप है, यानी कि बीजेपी शासित राज्य के जो सीएम से उनको रबर स्टैंप बनाया हुआ है, और जहां जो सीएम है जिसकी पॉपुलैरिटी और कहीं एंटी इनकम्बेंसी की हवा है, वहां तो पैरेलल्स और बीजेपी के अंदर ही धड़े हैं। फॉर एग्जाम्पल एमपी।
देखिए, पहली बात यहाँ पे हमारी पार्टी, हमने पहले आपसे कहा, बड़ी है। हमारी पार्टी में सभी लोग नेतृत्व का सम्मान करते हैं, नेतृत्व के निर्णय का सम्मान करते हैं। अब दिक्कत ये होती है कि आपने जैसे कहा कई राज्यों में कई नेता हैं हमारे, और कई नेता ऐसे भी हैं जो एक ही जैसे लोकप्रिय नेता हैं। अब उसको आप अगर ये कहेंगे कि साहब ये तो घड़ेबाजी है, तो अभी कर्नाटक में, अभी तो कर्नाटक में जुमा जुमा चार दिन हुआ सरकार को बने हुए उनके, वहां पे क्या दिखाई पड़ रहा है आपको, या कहीं और जगहों पे? तो ये जो है वो हमारा मानना है कि जो पॉलिटिक्स होती है उस पॉलिटिक्स में जो है वो नेतृत्व में आपस में बातचीत, संवाद और समन्वय होना चाहिए। उसके साथ साथ अगर थोड़ा बहुत टकराव भी होता है तो ये हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था का हिस्सा होता है।
चलिए सर, टकराव से एक बात आ गई, क्योंकि आपका बहुत लंबा चौड़ा एक्सपीरियंस है माइनॉरिटी माइनॉरिटी अफेयर्स को हैंडल करने में, मिनिस्ट्री भी आपके पास थी। मुझे ये बताइए कि केंद्र में आपकी गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट आते आते तमाम राज्यों में ये हिंदू मुस्लिम इश्यूज की हो जाते हैं। मैं माइनॉरिटी अफेयर्स की अगर सर बात करूं, सिख सड़कों सड़कों पर थे किसान आंदोलन को लेकर, अब प्रो खालिस्तान मूवमेंट को लेकर, वहां कई अमृतपाल मशरूम की तरह उग रहे थे और वो मुट्ठी भर लोगों को अपना पूरा खालिस्तान समझ रहे थे, अलग खालिस्तान की बात कर रहे थे। हिंदू कहीं पर परेशान है, मुस्लिम सी ए एनआरसी और अपने साथ हुए धोखे को लेकर परेशान है। इतने इश्यूज अगर आप अभी होते कैसे हैंडल करते सर?
देखिए
2024 में तो आपको जाना है, सबको साथ लेकर चलने की बात है, सबका साथ सबका विकास।
देखिए देखिए, एक बात आपको मैं बताऊं कि ये जो सांप्रदायिक छल है उसको समावेशी विकास के बल से ध्वस्त किया गया है। एक चीज, समाज का कोई भी हिस्सा समाज का बराबर, विकास का बराबर का हिस्सेदार, भागीदार बने, ये हमारा संकल्प रहा है। इसका नतीजा यह हुआ कि वोटों की जो ठेकेदारी थी वो जो है, वोटों की ठेकेदारी जो है वो पूरी तरह से ध्वस्त हुई है। और वो लोग, उन लोगों ने, आपको ध्यान होगा कि 1977 के बाद ये पहला मौका है जब कोई गैर कांग्रेस सरकार अपने नौ वर्ष पूरे कर रही है। इससे पहले जो है,
लेकिन सर, सिख, मुस्लिम, हिंदू सब परेशान है, मणिपुर में अलग तनाव है, सरकार रोक नहीं पा रही चीजों को।
नहीं नहीं मैं इसीलिए बता रहा हूँ ना, इसीलिए बता रहा हूँ कि क्या हुआ कि जब सतहत्तर के बाद पहले तो आता कभी मोरारजी भाई आए तो दो साल रहे, उसके बाद चंद्रशेखर जी आए कुछ महीने रहे, चंद्र सिंह जी आए कुछ महीने रहे, और जो है वो देवगौड़ा जी आए कुछ महीने रहे, गुजराल साहब आए कुछ महीने रहे, मतलब आए और कांग्रेस ने उन पर ऐसे टांग घसीट लिया क्योंकि उनके बैसाखी पे थे। ये पहला मौका है जब जनता के जनादेश से नरेंद्र मोदी जी को पूर्ण बहुमत के साथ जनता ने जनादेश दिया और नौ साल और अगले दस साल पूरे हो रहे हैं। ऐसी स्थिति में जो परिवार तंत्र है वो कैसे प्रजातंत्र के परवान चढ़ते देख सकता है। इसलिए आपको देखना होगा, आपने जो वर्ड कहा, शुरू होते ही जो है अवार्ड वापसी का मोहनजोदड़ो हड़प्पा की खुदाई से अवार्ड दिखाए जाने लगे कि भाई ऐसा है कि अंग्रेजों ने हमें अवार्ड दिया था, मुगलों ने हमें अवार्ड दिया था, मोदी जी को हम वापस करने जा रहे हैं। उसके बाद जो है वो शाहीन बाग होता है। उसके बाद आज लंबी श्रृंखला है, आज जो है वो जब जी ट्वेंटी की भारत अध्यक्षता कर रहा हो, उस समय देश के, के देश के लोकतांत्रिक, देश के संवैधानिक ढांचे और व्यवस्था को न केवल देश में बल्कि पूरी दुनिया में बदनाम करने का पाखंडी पराक्रम किया जा रहा है। तो ये सारी चीज,
सर, आपका कहना है ये सब ऑपोजिशन द्वारा स्पॉन्सर्ड है ये सारे इवेंट्स, आपका ये कहना है?
अच्छा आप एक ही बताइए कि कोई भी समाज का हिस्सा, चाहे अल्पसंख्यक हो, बहुसंख्यक हो, पिछड़ा हो, अगड़ा हो, क्या ये कह सकता है क्या कि ये देश के जो विकास का सफर है उस सफर का वो समान हिस्सेदार, भागीदार या हम सफर नहीं बन पाया? अगर सड़कें बनी है या अगर मकान बने हैं, अगर बिजली जा रही है, अगर पानी जा रहा है, अगर रोजगार जा रहा है, अगर जो है वो समावेशी विकास हो रहा है, तो सबका हो रहा है। अब ये हम तो नहीं हुआ है कि जैसे उस समय मनमोहन सिंह जी के समय की देश के संसाधनों पे सबसे पहले किसी एक समाज का हक है, ऐसा नहीं है। देश के संसाधनों पे सबसे पहले जो सबसे आखिरी पायदान पे खड़ा हुआ व्यक्ति है वो किसी भी धर्म, किसी भी जाति और किसी भी क्षेत्र का हो, उसका होना चाहिए, और वो हुआ है।
सर, लेकिन बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी हम कैसे रोक पाएंगे? क्या हम काला धन ला पाए वापस? आप सोचिए, नौ साल हो गए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम सांसदों को, क्षेत्रीय जो अध्यक्ष हैं उन सबको अब कैंप करने को बोला, अपने अपने क्षेत्र में जाने को बोला है। क्या गांव वाले जिनको सिर्फ महंगाई, बेरोजगारी से मतलब है, वास्ता है, और काला धन के आने की वो उम्मीद कर रहे थे कि देश की इकोनॉमी कुछ सुधर जाए, इस बेसिक क्वेश्चंस का आप कैसे आंसर करेंगे?
देखिए निहारिका जी, ये जो नौ साल का समय रहा है कोई सामान्य समय नहीं रहा है।
इस देश ने उसी दौरान भूकंप भी देखे, उसी दौरान बाढ़ भी तमाम तरह के प्रकोप भी देखा, उस समय जो है वो टिड्डियों का भी प्रकोप देखा, फिसड्डियों का भी प्रकोप देखा, कोरोना और कोरोना का भी जो है कहर देखा। उसके बावजूद भी जिस समय की पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था हिल गई थी, लोगों को खाने के मुसीबत हो गई थी, दवाओं की मुसीबत हो गई थी, ऐसे सरकमस्टेंसेज में देश के लोगों के सेहत और सलामती को सुरक्षित रखना, साथ ही साथ देश की अर्थव्यवस्था को चिरमिराने से और टूटने से बचाना, और साथ ही साथ महंगाई को, आज पूरी दुनिया की महंगाई दर देख लीजिए आप और हमारे देश की देख लीजिए, तो इसलिए मुझे लगता है कि जो आपने कहा वो बिल्कुल सही है। जो रोजगार और होने चाहिए, दुनिया में रोजगार के जो पैमाने घट रहे हैं तो वो उसका असर हमारे ऊपर पड़ा है। ये मैं कहूँ कि जी नहीं नहीं,
सर लेकिन हम हम सर काले धन को नहीं ला पाए, हम भगोड़ों को रोक नहीं पाए, हम उन्हें एक्स्ट्राडाइट नहीं कर पाए, वो स्कैम करके चले गए, काला धन आया नहीं, हमारी इकोनॉमी अनस्टेबल हो गई इन स्कैम से और काला धन नहीं आने की वजह से।
देखिए नहीं नहीं, देखिए काला धन जिस वक्त आप डिमोनेटाइजेशन की बात कर रही हैं, डिमोनेटाइजेशन के जब हुआ उस समय ये एक संकल्प के साथ हुआ कि सबसे पहले तो इसका असर पड़ेगा टेरर फंडिंग पर, टेरर फंडिंग रुकनी चाहिए, और टेरर फंडिंग का आज की तारीख में बहुत बड़े पैमाने पे वो रुकी है, ब्लैक मनी पर अंकुश लगा है।
जी
और आपने, आप तमाम लोग मजाक करते हैं कि साहब जो डिमोनेटाइजेशन हुआ तो जितना भी रिजर्व बैंक ने पैसे जो है वो छापे थे वो सारे के सारे तो वापस आ गए, तो कहाँ पर का ब्लैक मनी थी? यस, ब्लैक मनी थी तभी वो वापस आ गई। इसलिए मुझे लगता है कि ये जो एक पूरा के पूरा, क्योंकि जब तर्कों की कंगाली होती है तो व्यक्ति कुतर्कों का मवाली बन जाता है, तो इसलिए कुछ लोग जो है कुतर्कों के मवाली की तरह इस तरह के मुद्दों को उठाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जन
जी जी ठीक है सर, सर बिल्कुल सर, जा, जाते जाते समय की कमी है, एक आपसे आखिरी सवाल सर, इस देश में माइनॉरिटीज कब खुश रहेंगी जो सबसे ज्यादा टेंशन में रहती हैं और जो सिर्फ एक वोट बैंक बनकर रह गई हैं? राजनीति से ऊपर परे आप क्या चाहते हैं कि माइनॉरिटी के साथ क्या हो, क्या ऐसे कानून, क्या ऐसी योजनाएं लेकर आए कि सब साथ चले, सबका साथ सबका विकास हो और इसमें नियत नीति नेतृत्व भी शामिल हो?
देखिए एक चीज मैं बताऊं निहारिका जी, ये जो कम्युनल हिस्ट्री शीटर हैं और जो आज सेकुलर मिस्ट्री शीटर बन गए हैं, तो इन कम्युनल हिस्ट्री शीटर और सेकुलर मिस्ट्री शीटर से हमें बचना होगा। आज जो है वो जो है माइनॉरिटी हो मेजॉरिटी हो, उसको देश के विकास का वो बराबर का हिस्सेदार है, भागीदार है, और जो लोग डरा करके, खौफजदा बना करके रखते हैं, उसके पीछे उनका एक ही मकसद होता है कि उनकी सांप्रदायिक वोटों की ठेकेदारी जिंदा रहे, महफूज रहे, मजबूत रहे।
जी
और क्योंकि सांप्रदायिक वोटों की ठेकेदारी को समावेशी विकास की हिस्सेदारी ने ध्वस्त किया है, इसलिए ये थोड़ा सा परेशानी लोगों को है।
जी।
लेकिन कोई भी समाज का हिस्सा न तो डर डर की जरूरत है, न जो है खौफ की जरूरत है। और आज जो है वो अगर पूरे देश के लोगों की सुरक्षा हो रही है, आतंकवाद से सुरक्षा हो रही है, सांप्रदायिक उन्माद से सुरक्षा हो रही है, तो उसमें अल्पसंख्यक और मुसलमान भी हैं।
ठीक है sir, thank you so much Mukhtar Abbas Naqvi ji, हर चीज को स्पष्टता से उसका उत्तर देने के लिए और दर्शकों के मन में दोबारा अपनी कविता, शायरी और तथ्यों के आधार पर छा जाने के लिए।
Thank you,
Thank you so much.
thank you, thank you Niharika ji.